हेलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे मैनुफैक्टरिंग प्रोसेस दिखाने वाले हैं जिने देख कर आप खुश हो जाएंगे क्योंकि ये सभी चीज़ें आपको बेहत पसंद लेकिन आप ये नहीं जानते कि आखिर इन चीज़ों को फैक्टरि में कैसे और किस तरीके से बनाया जाता है तो दोस्तो, आराम से बैट जाईए और आपका समय बरबाद ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं वीडियो को इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे लेस के बारे में आपने तो सुना ही होगा और खाया भी होगा छोटे से बड़े लोगों ने लेस खूब खाया है लेस तो कई तरह के आने लगे हैं चटपटे लेस, शुली लेवन, टोमेटो फ्लेवर, सिंपल फ्लेवर सब की पसंद के लेस आते हैं मार्केट ने और हम खूब खाते भी हैं लेस मैनुफैक्टरिंग फैक्टरी दोस्तों ये सभी का फेवरेट है आप इससे सबसे जादा खाना पसंद करते हैं मगर आप ये नहीं जानते होंगे कि आखिर इस चीज को फैक्टरी में बनाया कैसे जाता है इसको बनाने के लिए सबसे पहले बेस्ट कॉलिटी वाले आलू की खेती की जाती है जब ये आलू अपने सही आकार में बड़े हो जाते हैं तब इनहें बड़ी-बड़ी मशीन वाले ट्रैक्टर की मदद से खेतों से आलू मों को उठाया जाता है और फिर इसके साथ दूसरी ट्रक में इसे लोट किया जाता है और दोस्तों ये ट्रक आलू से भरा होता है फिर ट्रक फैक्टरी के लिए निकल जाता है उस गर्म पानी में आलू को डाल कर अच्छे तरीके से साफ किया जाता है जिससे आलू पर लगी धूल और मिटी आसानी से हट सके बिना क्लीन की आलू को बाहर नहीं निकला जाता आगे फिर इस कॉंट्रा बेल्ट की मदद से आलू को छीलने के लिए वहाँ पर लगी एक दूसरी मशीन के अंदर शिफ्ट कर दिया जाता है वो भी ट्रॉली की मदद से और ये एडवांस मशीन आलू को अच्छी तरीके से छील कर उसे एक पानी के कंटेनर के अंदर छोड़ देती है अगले स्ट्रिप में मौझूदा वरकर्स अपने हातों से गंदे आलूओं और सड़े गले आलूओं को अलग करते हैं और धीरे धीरे वो मशीन आलूओं को आगे लेकर जाती है फिर आगे ले जाकर स्लाइस मशीन के अंदर इसे डाल दिये जाता है यहाँ पर यह मौजूद slicer, machine आलूमों को अच्छी तरीके से slice कर देती है और आगे फिर आलू पूरी तरीके से chips के आकार में बदलते हुए दिखाई देते हैं अगले step में इन बनाए गए आलूमों की slices को गर्म उबलते हुए तेल में डाल दिया जाता है जहाँ पर यह पूरी तरीके से deep fry हो जाते हैं अब दोस्तों आगे आता है सबसे बढ़िया पार्ट इस chips के साथ इस मसाले को add करने की प्रक्रिया को देखना आप इन chips को corner belt से गुजारा जाता है जहाँ पर इसके उपर से इसके मसाले को sprinkle किया जाता है जो की मज़ेदार मसाले डाले जाते हैं इनको बंते देख तो लोगों के मुह में पानी आगया होगा है न इन मसालों में आप एक अलग ही टेस्ट पाओगे जो की सिर्फ फैक्टरी मेकिंग में डाले जाते हैं और इन मसालों की अलग ही speciality होती है हलके से salty और spicy होते हैं जिसे खाते ही मुह का टेस्ट बदल जाता है और अब बात आती है दोस्तों इस चिप्स को पूरी तरह से त्यार करने के बाद पैकेजिंग के लिए भेज दिया जाता है कि अलग अलग पैकेजिंग में पैक होकर मारकेट में बेज दिये जाते हैं अगर ये पैक ना हो तो खाने को कैसे मिलेंगे निया इतने चटपटे मसाले वाले चिप्स और हम शौप पर जाकर बड़ी चाव से लाकर घर में टीवी के सामने बैट कर मज़े से पहर फेला कर खाते हैं न और सबसे जादा तो क्रिकेट देखती टाइम लोगों के हाथों में ये चिप्स के पैकेट होते हैं और अगल बगल दो चार रखे होते हैं बच्चों के साथ बड़े बड़े भी पसंदीदा चिप्स अपने अपने हिसाब से खाते हैं दोस्तों चिप्स को अलग-अलग तरीके की डिशिस के साथ बना कर भी हम खाते हैं दोस्तों अगर आप इसको खाने के शौकीन है तो इस वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करके ज़रू बताई कि आपका कौन सा पसंदीदा चिप्स है अब बात करने वाले हैं डेरी मिल्क मैनुफैक्ट्रिंग की डेरी मिल्क चॉकलेट का नाम तो सुनते ही लोगों के मन में सबसे पहले अपने बश्पन की याद आती है कि आये है जब हम छोटे थे तो एक दिन में कितनी सारी चॉकलेट्स खा जाये करते थे और फिर दातों को दिखाने के ये डॉक्टर के पास जाये करते थे और अब बच्चों की बात करें तो वो एक बार जिद कर लें तो भीया ले कर देना ही पड़ता है इतना सब कुछ होता है तो ये भी जान लें कि आकर कार फैक्टरी में कैसे बनाई जाती है डेरी मिल्क चॉकलेट अगर इतना ही खाना पसंद है तो आज कल तो छोटे बच्चे से लेकर बड़े लोग भी से खाते है इन कैडवरी को बनाने की प्रोसेस बेहदी खास होती है सबसे पहले हाई क्वालिटी वाले कोका फल को तोड़ कर उनके अंदर से उनके बीन्स को निकाला जाता है और आगे इन बीन्स को पू वहां लगी बड़ी-बड़ी मशीन इन्हें अच्छे से बनाती है और फिर इनको धीरे-धीरे आगे ग्राइंडिंग प्रोसेसर में भेज दिया जाता है जो कि वहां की लगी मशीन धीरे-धीरे आगे ले जाती है अब यहीं से शुरू होता है डेरी मिल्क बनाने का प्रो पेस्ट में बन जाता है इसके बाद इन बनाए गए लिक्विट चॉकलेटों को रिफ्रेंस से निकाला जाता है जिसकी मदद से चॉकलेट को अपना स्मूध टेक्स्चर मिल जाता है अब दोस्तों आगे बात करते हैं चॉकलेट पूरी तरीके से त्यार हो जाता है थोड़ी जहां आठ डिरी सेलसियस पे रखा जाता है फिर आगे दो दिन के बाद इन्हें मोल्ड के अंदर से निकाला जाता है और इन चॉकलेट्स को फैक्टरी में दूसरी तरफ अलग अलग पैकेट में पैक करने के लिए भेज दिया जाता है और अब बारी आती है पूरी दुनिया भर में भेजने की जहां जहां ये जाते हैं और वहां वहां ये चॉकलेट्स अपनी जगह बना लेते हैं और लोगों का दिल जीते हैं दोस्तों ये चॉकलेट्स तो आपको पता ही होगा कि जिर्फ इंडिया में नहीं बाहर भी भेज़े जाते हैं जो कि लोगों को बहुत पसंद होता है और चौकलेट खाने के शौकीन तो पूरे वर्ल्ड में है दोस्तों अब बात करेंगे सबसे ज़्यादा खास और सबसे ज़्यादा खाई जाने वाले किंडर जॉई के बारे में हम सभी को बता है कि बच्चों में किंडर जॉई को लेकर काफी क्रेज देखने को मिलता है खास कर Kinder Joy के अंदर निकलने वाले सर्प्राइज टॉय को लेकर जादा तर बच्चे सिर्फ Kinder Joy टॉय के लिए ही Kinder Joy को खरीते हैं इसका टेस्ट भी काफी अलग होता है और काफी अच्छा होता है जो बच्चों को बहुत पसंद होता है इसके लिए Kinder Joy अपने टेस्ट के लिए दुनिया भर में जाना जाता है लेकिन देखा जाये तो इसकी कीमत काफी जादा होती है इसलिए हमने अपने बच्पर में इसे सिर्फ तीन या चार बार ही खरीदा होगा और आपने भी लेकिन दोस्तों आपने कभी सोचा है कि आखिर इसकी कीमत इतनी जादा क्यों है और इसे फैक्टरी में कैसे और किन किन चीजों से मिला कर बनाये जाता है और हम आपको इस वीडियो के लाश में ये भी बताएंगे कि आगर कुछ देशों में जैसे कि अमेरिका में किंडर जुआइप और बैन क्यों लगाएगा आखिर बैन करने के रीजन के है तो इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेंगे तो इसे एंड तक जरूर देखेगा किंडर जुआइप को बनाने की शुरुआत होती है इसके वाइट चॉकलेट पेस्ट को बनाने से वाइट चॉकलेट को बनाने के लिए कोको बीन्स, कोको बटर, कोको लेटस को प्रेशर मशीन के जरिये निकाला जाता है साथ ही चीनी और मिल्क पाउडर को एक special type के mixture में डाल दिया जाता है और इससे अच्छी तरह से एक घंटे तक mix किया जाता है जिससे कि इसके अंदर डाले जाने वाले white chocolate paste को बनाया जाता है और फिर factory के दूसरी तरफ kinder joy में डाली जाने वाली chocolate ball को बनाया जाता है और इसे बनाने के लिए एक cattle machine में hard chocolate को डाल दिया जाता है और इस machine को on कर दिया जाता है जिससे ये cattle धीरे धीरे घूमती रहती है और ऐसे ही बीच में इसके chocolate paste को डाला जाता है और कुछ घंटे इसी तरह घूमते रहने के बाद एकदम chocolate balls का रूप ले लेती है तो इस प्रक्रिया को करने के बाद Kinder Joy के ball रेड़ी है पैक होने के लिए दोस्तों आपको बता दे कि Kinder Joy दो पार्ट में पैक होता है एक तरफ चौकलेट तो दूसरी तरफ चोटे चोटे बच्चों के खेलने वाले toy पैक किये जाते है तो चौकलेट को पैक करने के लिए Kinder Joy की पैकेट को खाचे वाले mold में डाल दिया जाता है और एक बड़े से कंटेनर में white chocolate और दूसरे तरफ बड़े कंटेनर में chocolate balls को डाल दिया जाता है इसी तरह से ये conveyor belt packet को लेकर आगे बढ़ते हैं और इससे पहले white chocolate को डाल दिया जाता है और फिर आगे chocolate balls को add कर दिया जाता है अब बारी आती है दूसरे side की मतलब toy वाले side जिसके लिए इन खाचों में manually हाथों से toys को डाला जाता है वही toy जिसके लिए बच्चे Kinder Joy के लिए लड़ने भी लग जाते हैं तो अब बारी आती है इसको seal करने की जिसके लिए इस conveyor belt पे ये पहले chocolate वाली side वा दूसरे side वाले खाचे में Kinder Joy को packet में रग दिया जाता है और आगे एक पतली polythin को machine के थूँ special चमच को जिपका दिया जाता है और फिर इन तीनों को एक machine में डाल दिया जाता है जहां पर ये तीनों मिलकर अच्छे से seed हो जाते है और फिर इसकी cutting कर दी जाती है दोस्तों तयार हो जाती है इस तरह से महंगी वाली Kinder Joy और अब बात करते हैं कि क्यों इसे ban किया गया था Kinder Joy को अमेरिका में वहाँ पर इसलिए ban किया गया क्योंकि वहाँ के law के according किसी भी खाने वाली चीज में आप फिलोना एड नहीं कर सकते हैं Especially ये छोटे बच्चों के लिए बनाई जाती है तब तो और नहीं और उनकी नजर में जो toys होते हैं उनके काफी छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं जिससे की बच्चे की निगलने का डर रहता है और दूसरा सबसे बड़ा रीजन है टाक्स अगर आप टाक्स की थोड़ा बहुत जानकारी रखते हैं तो आपको पता ही होगा कि हर तरह के सामान के साथ टाक्स अलग अलग तरीके से लगाय जाता है वैसे ही food item और toy item का tax अलग अलग होता है लेकिन company food item के tax पर ही food और toy दोनों को बेचती है हलाकि इंडिया में इन सभी चीजों को अंदेखा कर दिया जाता है जिससे की यहाँ पर इन चीजों की छूट मिलती है अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हूँ दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इस चैनल के साथ बने रहने के लिए और भी इंड्रेस्टन वीडियो को देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर क्लिक करें और जिससे की हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सब से चले चले मिल दें आप से एकले वीडियो में बबाई